आज सुबह सुबह सो के उठे ना तो एज़ ऑलवेज जो दानिश साहब थे वो हो गए थे हमारे से नाराज़।
और दानिश की बहुत बिल दानिश टॉय चाहिए ना चाइनीज़ स्टोर से?
खैर खूब मिन्नतें शिनतें करके हमने दानिश को मना लिया कि हम आपको बाहर से टॉय ले देंगे। मेरा बेटा जो है ना इसको बाहर आने का बिल्कुल ही शौक़ नहीं है। हम बड़ी कोशिश करते हैं कि ये बाहर आए ना। Excuse for the yellow shirt, Hasan साहब को ये शर्ट इतनी पसंद है, इतनी पसंद है क्योंकि ये है LeBron James. Because LeBron James he is a basketball player and he plays for the Lakers team जो कि लॉस एंजलिस की टीम है और हसन उसका फ़ैन। जो बास्केटबॉल के प्लेयर्स हैं ना उनको पता होगा कि लेब्रॉन जेम्स क्या होते हैं। खैर हमने दानिश को बना लिया और यहाँ पे मुझे एक लेडी नज़र आई, वो थी अराउंड नब्बे साल से भी ऊपर, लेकिन उन्होंने इतना अच्छा और प्यारा मेकअप किया हुआ था कि वो मुझे इतनी क्यूट लगी, इतनी क्यूट लगी। And she was all alone, अकेली वो बाहर आई हुई थी और अपनी लाइफ इंजॉय कर रही थी। और इसके साथ मुझे एक पिज़्ज़ा नज़र आया जिसके अंदर उन्होंने कोयला डाला हुआ था। पिज़्ज़े में कौन कोयला डालता है, ओ my God. फिर मैंने इसको भी किया कैप्चर और उसके बाद हम अपनी ट्रैम पकड़ के चले गए टर्किश सुपर मार्केट, क्योंकि टर्किश मार्केट से हम लोगों ने लेना था हलाल मीट। अब दानिश को हलाल मीट का पता नहीं है कि हलाल मीट क्या होता है, तो उसको हम यही बताते हैं कि हलाल मीट वो होता है जो खाने में ज़्यादा अच्छा होता है और जिसको जब ज़िबा करते हैं तो उसके ऊपर अल्लाह अकबर और बिस्मिल्लाह वगैरह पढ़ते हैं। और मेरा ये जो कॉन्सेप्ट है ना, मुझे ये लगता है जब मुर्गी वगैरह को ये करते हैं तो उसमें ये होता है कि गर्दन पे करते हैं ना तो उसको उसका जो सारा खून होता है ना वो निकल जाता है। जब वो सारा ब्लड निकल जाता है ना तो उसकी वजह से ना हमारा जो हलाल मीट होता है उसमें स्मेल नहीं होती। अगर मैं इसको कंपेयर करूँ ना ये दूसरे स्टोर्स के साथ, तो उनके स्टोर्स में ना मीट की बहुत बुरी स्मेल आ रही होती है अगर उसके पास से भी गुजरे। लेकिन जो हमारे ये टर्किश स्टोर्स वगैरह होते हैं यहाँ पे बहुत अच्छी स्मेल आती है, स्मेल नहीं खैर खुशबू इनके खानों की, और वो बहुत ही मज़ेदार लगती है। और यहाँ पे इनकी कुछ स्वीट्स भी थी। और अगर हम दूसरे स्टोर पे जाएँ उसका नाम है हलाल मसो, वहाँ पे इन्होंने मैरिनेटेड चिकन भी रखा होता है, लेकिन ये है टर्किश मार्केट तो यहाँ पे इन्होंने मैरिनेटेड चिकन नहीं रखा होता। और उसके बाद हम आ गए थे एक चाइनीज़ स्टोर पे। अगर आपको भी इंजॉय करना चाहते हैं बच्चों के साथ और चाहते हैं कि बच्चे कुछ ऐसी चीज़ें लें जो इतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव ना हो, क्योंकि यूरोप के अंदर जो टॉयज़ हैं ना वो बहुत एक्सपेंसिव होते हैं, तो Chinese store are the best place. और ये हर जो टर्किश मार्केट या कोई भी हलाल मीट वगैरह होती है ना तो वहाँ पर होते हैं। चाइनीज़ की माशाल्लाह इतनी ज़्यादा वो हो गई है ना आबादी की हर जगह होती है। अच्छा, और आप जब भी मीट कराएं ना तो एक मेरी आपके लिए सजेशन है, हमेशा मीट करवाते हुए ना जब आप मिन्स्ड कीमा करवाएँ तो उसको एक दफ़ा धो लें, उसको कहें कि हमें ये धो के कीमा कर दें, फिर उससे बड़ा फ़ायदा होगा कि जब आप अपने कबाब्स वगैरह बनाएंगे ना तो उसके लिए आपको बार बार उसको धोना नहीं पड़ेगा। उसके बाद मैंने और हसन ने प्लान किया कि हम जाकर ना कहीं से कोई फ़िश बर्गर खाते हैं, because Hasan is big fan of fish burgers. लेकिन मेरे साथ फ़िश बर्गर के साथ एक हैंड हुआ था, जब हाला पैदा होने वाली थी ना तो जब मैंने फ़िश बर्गर खाया था तो मुझे उल्टी आ गई थी, तो मुझे फिर बहुत तब से ना एक माइंड में आया हुआ है कि मैं ये बर्गर खाऊंगी, मुझे दोबारा उस तरह का कोई चीज़ हो जाएगी। खैर यहाँ पे फ़िश बर्गर था और फ़िश सूप भी था। ये जो हसन पी रहे हैं ना, ये है फ़िश सूप। ये चीज़ें हसन की फेवरेट है, इसलिए मैंने कहा मैं हालू को पकड़ती हूँ और हसन आज आप करो इंजॉय। और हसन बहुत अच्छे हैं, वो अपने साथ साथ ना दानिश को भी फुल टाइम खिलाते हैं। हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी पता है क्या होती है? हमारे बच्चे कुछ खा लें। लिटरली जो हमारे बच्चे हैं ना, ये कुछ खाते ही नहीं है। मुझे लगता है जब हमें चीज़ें कम मिलती हैं ना, तब उनकी अहमियत थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। जब हम बच्चों के पीछे पड़ते हैं ना, खा लो खा लो खा लो, तो बच्चे थोड़े ज़्यादा शौकी हो जाते हैं। इसके बाद मैंने कहा चलो भी मैं भी अपने वॉफल्स करती हूँ try. As I have told you before कि मैं हूँ पोटैटो लवर्स। अच्छा मैं आपसे एक बात करनी थी कि हमें कभी भी ना इस तरह का नहीं बनना चाहिए लींज किस्म की माएँ कि बच्चों की ज़िद पूरी ना करें और कहें नहीं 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 मैंने कहा है तो यही करो यही करो। एक्चुअली जब आपके बच्चे टीन एज में आ जाए ना, उनको थोड़ी सी फ्रीडम दें, उनको वो करने दें जो उनको करना पसंद है, फिर वो आपको भी पसंद करेंगे। अगर हम उनको क्रिटिसाइज़ करेंगे ना तो वो टीन एज में वैसे ही बड़े हाइपर हुए होते हैं। और ये मैं आपको दिखाऊं, ये पता है क्या है? ये सारा अखरोट है। अखरोट के जो छिलके हैं ना, उसको उन्होंने इस तरह रखा हुआ है और इतने खूबसूरत लग रहे थे। फिर हसन को जोश चढ़ा कि मैं अपनी बीवी को ना थोड़े से पैसे निकाल के देता हूँ, क्योंकि आजकल हसन साहब बड़े अमीर हुए हुए हैं। हम आपको हसन की सारी स्टोरी भी सुनाएंगे कि किस तरह हसन की ज़िंदगी बदल गई, बीस से बीस रुपये से बीस हज़ार तक का सफ़र। हम आपको सारा एक वीडियो में बताएंगे जब मुझे टाइम मिलेगा। अच्छी सी वीडियो एडिट करके ना आपको दिखाऊंगी, जिससे आपको थोड़ी मोटिवेशन भी मिलेगी। और हसन मुझे हमेशा मेरी पॉकेट मनी टाइम पे देते हैं, इसलिए मैं भी अपना काम पूरा पूरा करती हूँ, क्योंकि हसन करते हैं ऑफिस में काम और मैं करती हूँ घर में काम। तो ये मेरी थी पॉकेट मनी और ये मुझे हर महीने के बाद मिलती है और ये हर औरत डिज़र्व करती है।
क्योंकि कहा जाता है कि जो पैसा आप अपनी फैमिली पे खर्च करते हो ना, वो सदका होता है। इसी बात के साथ अपना रखें ख्याल। Take care and bye bye.